आज हम लेके आए हैं चौलाई का साग की रेसिपी। इसे हम बिहारी भाषा में ganhari ka भी साग कहते हैं और आप लोग किस साग के नाम से इसे जानते हैं ज़रूर बताइएगा। तो चलिए इसका रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो ganhari ka sag बनाने के लिए सबसे पहले हमें ये ganhari ka sag ले लेना है, 500 ग्राम या 1 किलो जो भी आप लेते हैं। और साग को आपको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है, जो भी है इसके अंदर जो भी अगर कचरा हो यानी घास फूस हो वो निकाल लेना है, यानी साग को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। इसके बाद हम इसे धो लेंगे और धोने के बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो चलिए हम इसे धोकर साफ़ कर लेते हैं, फिर काट के मैं मिलती हूँ। तो देख सकते हैं कितना परफेक्ट है ये साग, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश। तो इस तरीके से मैंने दोनों साग काट ली है और ये साग बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक कढ़ाई में हम 2 चम्मच के करीब हम तेल डाल लेंगे और तेल को गर्म होने देंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें हम आधी छोटी चम्मच के करीब jeera डालेंगे और 2 सूखी लाल मिर्च डालेंगे। jeera को हम गोल्डन कलर आने तक चिटकने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ लहसुन और हरी मिर्च। तो मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो 10 से 12 लहसुन को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और 2 से 3 हरी मिर्च को काट लेना है। तो इसे हम गोल्डन कलर आने तक यानी फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा भी डार्क गोल्डन कलर आने तक नहीं फ्राई करेंगे, लाइट गोल्डन कलर आने तक हमें फ्राई कर लेना है। गैस का फ्लेम अभी मीडियम हाई रहेगा। तो देख सकते हैं लहसुन हमारी अच्छी तरीके से फ्राई हो गई है। तो इस स्टेज पे हम डालेंगे ये साग। तो बहुत ही इजी तरीके से बनाना बता रही हूँ और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और शरीर के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो आप ज़रूर बनाएं और खाएं। हरी साग सब्जी खाना तो अच्छी बात होती है, तो इसलिए आप साग कोई सा भी साग खा सकते हैं। साग बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो बस इसे मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो आप अपने स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं इसमें आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, क्योंकि साग जब पक जाती है ना तो आधा से भी आधा हो जाता है, तो उस अनुसार ही आप नमक डालें। ये नहीं कि अभी साग ज़्यादा दिख रहा है तो ज़्यादा नमक डाल दें, बिल्कुल भी ऐसा ना करें। इसका एक चौथाई क्वांटिटी ही आप लेके चलें और उस हिसाब से ही आप नमक डालें। तो नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हम लो मीडियम फ्लेम पर ढक कर पका लेंगे। 5 से 7 मिनट में ये साग पक जाती है। अगर साग आपका बिल्कुल फ्रेश यानी ताज़ा ताज़ा है तो, नहीं तो आप 10 मिनट लगेगा आपको बनाने में ये साग, और 10 मिनट में बिल्कुल परफेक्ट पक कर तैयार हो जाती है, बहुत ही जल्दी पक जाती है। तो देख सकते हैं 10 मिनट बाद यानी 7 मिनट या 10 मिनट बाद ढक्कन आपको हटा लेना है और ऐसे चलाकर मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं साग का पानी भी बिल्कुल अब्जॉर्ब हो गया है और साग हमारी बिल्कुल ऑयली लग रही है, बिल्कुल भी पानी पानी सा नहीं लग रहा है। अगर थोड़ा बहुत आपको पानी सा लगे तो इस तरीके से चलाते हुए आपको सुखा लेना है।
तो बस साग हमारा रेडी है। तो कैसी लगी हमारी ये साग की रेसिपी? अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। और आप इसे दाल चावल या पराठे के साथ शामिल कर सकते हैं। तो बनाइए, खाइए और इंजॉय कीजिए और इसी तरह हमारे वीडियो पर बने रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.